नमस्कार दोस्तों, बांग्लादेश वर्सेस नीदरलैंड का 27 नंबर मैच है। देखते हैं आज के मैच का रिकॉर्ड हमारा क्या कहता है, किस तरीके से जो है आज का मैच चलने वाला है, ट्रंप प्लेयर कौन से होंगे, फ्लॉप प्लेयर कौन से होंगे, एआई जनरेटेड ऑलराउंडर्स की कॉम्बिनेशन और पूरे 11 टीम, मतलब पूरे 11 प्लेयर की एक टीम 10 कॉम्बिनेशन में, उसको भी आप लोगों के सामने लेकर आया हूं। तो डिटेल से देखिएगा, हर एक बात हर एक पॉइंट को समझने की कोशिश कीजिएगा, क्योंकि आज का जो मैच है वो पूरी तरीके से एक ऐसे पिच के ऊपर मैच है जहां पर पिछले 10 सालों से कोई मैच नहीं खेला गया है। जो भी रिकॉर्ड आपको दिखाई देंगे वो सारे के सारे पुराने रिकॉर्ड है, 2014, 15, 13 के रिकॉर्ड है और उसके रिकॉर्ड के अकॉर्डिंग, क्योंकि 10 साल में तो बहुत कुछ बदल जाता है, पिच अगर मतलब पिच के बिहेवियर बदल जाते हैं। खैर कैसा होगा क्या होगा हम देखते हैं इस वीडियो में। चलते हैं सीधा स्क्रीन पर। बांग्लादेश वर्सेस नीदरलैंड 27 नंबर मैच है, 8 बजे से मैच है और ये जो है किंगस्टन के ऊपर विंसेंट के ग्राउंड पर ये मैच होने जा रहा है। किस तरीके से मैच होगा क्या होगा उसके पहले हम लोग देख लेते हैं दोनों साइड से पॉसिबल प्लेइंग 11 क्या होगा। यहां से आपको ओपनिंग करते हुए दिखाई देंगे शैंटो और तंजीद हसन, इसके बाद वन डाउन आएगा लिटन दास, शाकिब अल हसन, हिरदोय, महमदुल्लाह, जाकिर अली और इसके बाद आपके रिशाद हुसैन है, अहमद है, रहमान है और तंजीम हसन साकिब है, जो कि पिछले मैच के लिए हमारा ट्रम्प प्लेयर था और कैप्टन भी था। खैर ये वही बांग्लादेश का मैच है जिसके मैच में बहुत लोगों ने अच्छे पैसे, सारे आईपीएल का लॉस कवर यहाँ पर हुआ था। चलिए अब यहाँ पर देखते हैं पावर प्ले के बॉलर्स और डेथ के बॉलर्स। पावर प्ले में भी आपको फिर से वापस टी शाकिब जो है देख, दिखाई देगा, पहला, तीसरा और पांचवा ओवर है। तास्किन अहमद दूसरा और चौथा और मुस्तफिजुर रहमान जो है वो आपको छठा ओवर करते हुए दिखाई देंगे। इसके बाद 16 ओवर जो है टी शाकिब को, आर हुसैन सत्रहवा और 18 और 20 जो है मुस्तफिजुर रहमान और तास्किन अहमद आपको 19वां ओवर करते हुए यहाँ पर दिखाई देंगे। ये पावर प्ले और डेथ के बॉलर हैं। अब यहाँ से जो इंपॉर्टेंट प्लेयर होगा आज के मैच में वो हो सकता है मुस्तफिजुर रहमान, याद रखिएगा, ठीक है। एम रहमान जो है आज के मैच के लिए इंपॉर्टेंट प्लेयर बन सकता है। अब बात कर लेते हैं नीदरलैंड की तरफ से। नीदरलैंड में आपको सामने यहाँ पर दिखाई दे रहा है कौन कौन प्लेयर हैं, ठीक है। एक मैक्सो डाउड और लेविट, ये दोनों आपको ओपनिंग करते हुए दिखाई देंगे। इसके बाद विक्रम है, एंगलब्रेट है, स्कॉट एडवर्ड्स है, लीडा, तेजा निदामानुरु, लोगन वान वीक, टीम प्रेंजल, मिकरन और आपको वी किंगमा। वी किंगमा भी हमारा ट्रम्प प्लेयर था, वीसी था। वैसे एक विकेट एक्स्ट्रा लेना चाहिए था पिछले मैच में, नहीं लिया। तो मुझे नहीं लगता है कि ये लोग भी कोई चेंजेस करेंगे, सारा का सारा सब कुछ इस मैच के अंदर भी सेम होने वाला है। अगर कोई भी चेंजेस होगा वो मैं आपको टेलीग्राम पर बता दूंगा या लाइव आऊंगा उस टाइम पर भी आप लोगों से डिस्कस करूंगा। फिलहाल वी किंगमा जो है आप देखिए पहला, तीसरा और पांचवा ओवर करेगा, ठीक है। पावर प्ले बॉलर से टीम प्रिंजल है, इसके बाद लोगन वान वीक है और मिकरन है। ये ओपनिंग बॉलर्स हैं। इसके बाद डेथ की बात करें तो लीडा है उन्नीसवां ओवर, टीम प्रिंजल सोलह, लोगन वानविक सत्रह और बीसवां ओवर करके जाएगा और मिकरन जो है वो आपको अठारह ओवर करके जाएगा। तो ये यहाँ से दोनों साइड से जो बॉलर हैं आपको पावर प्ले और डेथ के दिखाई दे दिए। यहाँ से इंपॉर्टेंट प्लेयर निकल के आएगा आज के मैच के लिए टी प्रिंजल, मिकरन, ठीक है, और एल वानविक को आप रोटेशन में डालना, ठीक है। ये प्लेयर जो है यहाँ से आज के मैच में इंपॉर्टेंट हो सकते हैं। खैर आइए बात कर लेते हैं थोड़ा सा हम लोग किंगस्टन के ग्राउंड पर, जो विंसेंट का जो ग्राउंड है वो किस तरीके से फिलहाल बिहेव कर रहा है। देखिए यहाँ पर मैंने लिखा है पूरा का पूरा, आप देखिए सिनारियो समझ लीजिए, ठीक है। बिल्कुल एग्जैक्ट कंडीशन जो है कि यहाँ पर क्या है, last T twenty I match जो खेला गया था, जो last T twenty I match खेला गया दो हज़ार तेरह है, लेकिन दो हज़ार चौदह पंद्रह में, ठीक है, यहाँ पर वुमेन्स क्रिकेट भी खेला गया था, वुमेन्स क्रिकेट भी खेला गया था। और ये जो पिच है, वैसे फिलहाल जब उस टाइम के मैंने उसके रिकॉर्ड भी रिकॉर्ड भी देखे हैं तो एक तरीके से बैलेंस्ड विकेट था, स्पिनर्स को थोड़ा सा वहां पर ज़्यादा मदद मिल रहा था, ठीक है, और फास्टर्स को तो है लेकिन स्पिनर्स को भी ज़्यादा है। और ऐसा नहीं है कि बैट्समैन जो है वो पूरी तरीके से यहाँ पर फ्लॉप है, मतलब हर टीम मैच में से दो तीन मैचेज जो मैंने देखे थे उसके अंदर से ये मानकर चलिए कि कम से कम दो बैट्समैन ऐसे जरूर थे जो 30 से लेकर 50 के बीच में रन बनाकर गए हुए थे। तो ओवरऑल हम ये मानकर चल सकते हैं कि एक तरीके का बैलेंस्ड विकेट है जहां पर बैट्समैन को भी फेवर है और बॉलर को भी है, थोड़ा सा स्पिनर्स को ज़्यादा दिखाई दिया है। अब यहाँ से दोस्तों जरा हमें समझना है बांग्लादेश के जो बैट्समैन हैं उनका रिकॉर्ड क्या है फिलहाल के लिए, सबसे पहले हमें ये जानना है, ठीक है। देखिए लिटन दास की बात करें तो इन्होंने एक बार सेकंड इनिंग में 36 बनाया था और फिर सेकंड इनिंग में पिछले मैच में 9 रन ही बनाकर गए थे। टी हसन भी पिछले मैच में 9 रन बनाया था और उसके पहले 3 रन है। तो दो मैचों से ये जो खिलाड़ी है ना ये फ्लॉप चल रहा है। आज इस खिलाड़ी को अच्छा खेलकर जाना चाहिए, टी हसन को, बहुत फास्ट खेलता है, ठीक है, बहुत फास्ट खेलता है, मतलब स्लो खेलने वाला खिलाड़ी नहीं है, ओपनिंग बल्लेबाज है। तो आज ये प्लेयर जो है इंपॉर्टेंट हो सकता है टी हसन। दूसरा प्लेयर इंपॉर्टेंट हो सकता है एन सैंटो। अब समझने की क्या बात है कि, कि सैंटो भी दो मैच से फ्लॉप चले जा रहा है। अब दोस्तों यहां पर हमें सिनारियो देखने को क्या मिल रहा है कि समझिएगा, अगर हम ये टी हसन और एन सैंटो को ले रहे हैं और ये दोनों के दोनों क्या है, ओपनर्स बल्लेबाज हैं। अगर ये दोनों चलेंगे, मानकर चलते हैं कि दोनों ड्रीम टीम में आते हैं, तो इन लोगों को कम से कम 30 रन बनाना पड़ेगा। 25 से लेके 35 के बीच में इनको रन बनाना पड़ेगा एनी how, 25 या 30 भी लेकर जा सकते हैं, तो जाकर ये दोनों के दोनों ड्रीम टीम में आएंगे। और अगर ये दोनों ऐसा करते हैं तो नीदरलैंड्स के जो पावर प्ले के बॉलर्स हैं उनको फ्लॉप हमें करना पड़ेगा।
ये बात आप दिमाग में रखिएगा, क्योंकि अगर ये चलेंगे तो जाहिर सी बात है कि उनके पावर प्ले के बॉलर्स जो हैं वो उतना इंपैक्ट जो है नहीं डालेंगे। टी हृदय आज के मैच के लिए थोड़ा सा 50-50 चांस है, ठीक है, रोटेशन में डालिएगा, फिक्स मत कीजिएगा टी हृदय को। हालांकि फ्लॉप प्लेयर का लिस्ट भी है जो मैं आपको बताने वाला हूं। टी हृदय पिछले मैच के हमारे ट्रम्प प्लेयर था, बट इस मैच के लिए हमारा ये ट्रम्प प्लेयर नहीं है। रिकॉर्ड बहुत बढ़िया है, सैंतीस, सत्तावन, अट्ठावन, पच्चीस, चालीस और सैंतीस। कंटिन्यू परफॉर्मेंस अच्छा है, सिर्फ दो मैच में फ्लॉप हुआ है और ये दोनों के दोनों जो है फर्स्ट इनिंग में फ्लॉप हुआ है, ठीक है। वहीं पर शैंटो भी फर्स्ट इनिंग में अच्छा खेलकर जाता है, ऐसा नहीं है, और टी हसन भी फर्स्ट इनिंग में बहुत बढ़िया परफॉर्मेंस करके जाता है। ये देखिए टी हसन एक बार 52 रन भी बनाकर गया हुआ है फर्स्ट इनिंग में। इसके बाद महमदुल्ला आज के मैच के लिए इंपॉर्टेंट प्लेयर मुझे लगता है कि बनेगा, कहीं ना कहीं से दो मैच से ये भी फ्लॉप चले जा रहा है और इसको ड्रीम इलेवन के अंदर ऑलराउंडर सेक्शन में कन्वर्ट कर दिया गया है, मतलब बैटिंग सेक्शन से ऑलराउंडर सेक्शन में चला गया है। महमदुल्ला भी इंपॉर्टेंट होगा और दूसरा शाकिब अल हसन जो है आज के मैच के लिए ये भी इंपॉर्टेंट खिलाड़ी बनने वाला है। आठ और तीन जो है सिर्फ दो बार, मतलब कि दो मैचेस के अंदर बैटिंग से कोई पॉइंट नहीं दिया। तो अब देखते हैं जो इंपॉर्टेंट प्लेयर बनते हैं, टी हसन, सैंटो, शाकिब अल हसन और महमदुल्ला, ये चार प्लेयर मुझे लगता है कि ये ठीक ठाक परफॉर्मेंस करके आज जाएंगे। हालांकि बहुत सारी चीजें मैं आप लोगों को डिस्कस करके बताने वाला हूं। अब आइए बात कर लेते हैं बांग्लादेश के जो बॉलर हैं वो कौन-कौन इंपॉर्टेंट होंगे आज के मैच के लिए, ठीक है। सबसे पहले हम बात कर लेते हैं एम रहमान को। ये प्लेयर ऐसा है, एक बार फ्लॉप हुआ, देखिए एक बार फ्लॉप हुआ लेकिन उसके पहले तीन विकेट, फिर दो विकेट, फिर दो विकेट, फिर छह विकेट, फिर तीन विकेट। लास्ट मैच में जीरो पे आउट, जीरो विकेट मिला, विकेट नहीं मिला, लेकिन इस मैच में विकेट मिलने के फुल चांसेज हैं। तो यहां से एज ए बॉलर एम रहमान को हम अपने टीम में फिक्स कर सकते हैं। इसके बाद शाकिब अल हसन कहीं ना कहीं आज ये डीटी बनना चाहिए, तो आप लोग इसको रोटेट कीजिएगा। शाकिब अल हसन को रखना कंपलसरी है, दो मैच से अभी तक इसको विकेट नहीं मिला है और इस ग्राउंड पर जो मैंने रिकॉर्ड देखे हैं उसके according slow left arm orthodox को दो दो तीन तीन विकेट भी मिले हुए हैं, ठीक है। तो ये जो दो प्लेयर है, तो शाकिब अल हसन बैटिंग और बॉलिंग दोनों से तो हमारे लिए ऑलराउंडर सेक्शन से एक प्लेयर है और बॉलिंग सेक्शन से एम रहमान। अब बात करते हैं टी शाकिब और तास्किन अहमद, ठीक है। इन लोगों का रिकॉर्ड देखिए, पिछले मैच में अच्छा खासा विकेट लेके गए हैं और इन दोनों में से कोई एक डीटी बनेगा या फिर दोनों के दोनों फ्लॉप हो सकते हैं, समझिएगा, ठीक है। इन दोनों में से कोई एक डीटी बनेगा या दोनों के दोनों फ्लॉप होंगे। रीजन बता रहा हूं क्योंकि अगर हम लोग टी शाकिब, अब ये मैं आपको जब नीदरलैंड की कॉम्बिनेशन बताऊंगा तब बता दूंगा, टी शाकिब और तास्किन अहमद, इन दोनों को अभी फिलहाल सिर्फ इतना समझ लीजिए कि इन दोनों को रोटेट करना होगा, फिक्स नहीं करना होगा, ठीक है। हो सकता है चल भी जाए, हो सकता है फ्लॉप भी हो जाए, तो रोटेशन डालना जरूरी है।
अब बात कर लेते हैं सबसे पहले बांग्लादेश के जो प्लेयर हैं उनका हेड टू हेड का रिकॉर्ड क्या है। हालांकि ज्यादा मैचेज नहीं है, ठीक है। एन सेंटो एक मैच खेला है, 25 रन बनाकर गया। लिटन दास एक मैच में 9 रन है और शाकिब अल हसन का 4 मैच में 6 का एवरेज है। महमदुल्लाह है 2 मैच में 26 का एवरेज है। अब बात कर लेते हैं यहाँ पर विकेट्स की अगर रेशियो की बात करें तो तास्किन अहमद 2 मैच में 4 विकेट और महमदुल्लाह जो है 3 मैच में 2 विकेट है। शाकिब अल हसन 4 मैच में 7 विकेट है। तो ये कुछ प्लेयर हैं जो इंपॉर्टेंट हैं, आपको दिखाई दे रहा है। अब यहां से आपको प्लेयर जो है, प्लेयर की इंपॉर्टेंस पता चल गया होगा। अब देखिए एन शैंटो 22 मैच में 25 का एवरेज है, 19 फर्स्ट इनिंग में, सेकंड इनिंग में 30 का एवरेज है। तानजिन हसन फर्स्ट इनिंग में 25 और सेकंड इनिंग में 50 का एवरेज है और ये फिलहाल 9 मैच का है, ठीक है। लेकिन फिर भी अगर देखा जाए तो 38 का एवरेज है, 25 का एवरेज फर्स्ट इनिंग में भी है। लिटन दास फर्स्ट इनिंग में उनचालीस का एवरेज है, सेकंड इनिंग में 20 का एवरेज है। शाकिब अल हसन 32 का एवरेज फर्स्ट इनिंग में, 26 का एवरेज जो है वो सेकंड इनिंग में है। टी हृदोय का अगर देखा जाए 24 और 38 है, सेकंड इनिंग में 38 का एवरेज है, फर्स्ट इनिंग में 24 का एवरेज है। महमदुल्लाह 9 मैच में उनचालीस का एवरेज है और 5 इनिंग में 1 विकेट है, 47 फर्स्ट इनिंग में, 33 सेकंड इनिंग में। अब बात कर लेते हैं जाकिर अली का, 11 मैच में 61 का एवरेज फर्स्ट इनिंग में है और आर हुसैन 18 मैच में 19 विकेट, 13 विकेट फर्स्ट इनिंग में। याद रखिएगा फर्स्ट इनिंग में विकेट ये ज्यादा लेकर जाता है। तास्किन अहमद 17 मैच में 33 विकेट, 20 विकेट जो है वो फर्स्ट इनिंग में, सेकंड इनिंग में तास्किन अहमद का जो है विकेट लेने का रेशियो कम है, आप देख रहे हैं 20 विकेट और 13 विकेट, 7 विकेट का रेशियो का कम अंतर दिखाई दे रहा है। और मुस्तफिजुर रहमान जो है 20 मैच में 26 विकेट और फर्स्ट इनिंग में इसके विकेट जो है 20 विकेट है, 6 विकेट सेकंड इनिंग में। और टी शाकिब 7 विकेट फर्स्ट इनिंग में, 1 विकेट सेकंड इनिंग में। तो यहां से आपको ये बात समझ में आ गई होगी किसको कब कैसे रखना है। वैसे आज में कुछ प्लेयर जो है ना, तकरीबन 70% जो प्लेयर हैं आज के मैच में फिक्स दिखाई देने वाले हैं। अब यहां से बात करते हैं एम लेविट की। देखिए ये खिलाड़ी सेकंड इनिंग में 54 रन बनाया, फर्स्ट इनिंग में 43, सेकंड इनिंग में उनचालीस, फर्स्ट इनिंग में उनचालीस। पिछले 2 मैच से फ्लॉप चले जा रहा है और ये फर्स्ट हो या सेकंड हो कभी भी अच्छा खेल के जा रहा है, ठीक ठाक परफॉर्मेंस है, ऐसा नहीं है। 4 बार जो है परफॉर्मेंस आप देख रहे हैं बहुत बढ़िया वाला है। तो आज के मैच में थोड़ा सा मुझे लग रहा है कि ये ठीक ठाक खेलना चाहिए और उसी तरीका से मैक्सो डाउट जो है इसके भी परफॉर्मेंस अच्छे आने चाहिए। लास्ट मैच में 2 रन पर आउट हुआ था, उसके पहले 54 रन बनाकर गया है। तो कहीं ना कहीं अगर अब आप बात कर लेते हैं दोनों साइड से अगर हम ओपनर को रखते हैं, ठीक है, तो फिर तास्किन अहमद और टी शाकिब जो कि ओपनर बॉलर हैं, फिर इन लोगों पर फोकस कम करना पड़ेगा। और अगर उनके ऊपर फोकस कीजिएगा तास्किन अहमद और टी शाकिब के ऊपर, तो फिर आपको इन दो में से, ठीक है, और आपके दो तीन प्लेयर और हैं, जैसे कि विक्रमजीत सिंह हो गया, ठीक है, स्कॉट एडवर्ड हो गया, रेंगल बेट हो गया। ये पांच प्लेयर में से किसी तीन को आपको फ्लॉप करना पड़ेगा, ठीक है, इन तीन को फ्लॉप करना पड़ेगा, तब जाकर तास्किन अहमद और टी शाकिब को आप अपने टीम में रखिएगा। फिलहाल के लिए ये दो प्लेयर जो हैं इंपॉर्टेंट नजर आ रहे हैं। इसके बाद स्कॉट एडवर्ड्स की बात करें तो एवरेज है, दो मैच में पांच और दस है। हालांकि अभी तक जो भी लेटेस्ट मैच खेले उसमें सबसे हाईएस्ट जो स्कोर है इसका उनतीस रन का है सेकेंड इनिंग में, नहीं तो बारह तेरह दो बारह इक्कीस पाँच दस, देख रहे हैं परफॉर्मेंस कुछ खास नहीं है। निदा मनुरू का भी रिकॉर्ड कुछ खास नहीं है, अड़तालीस का मात्र एवरेज है। और विक्रमजीत सिंह जो है थोड़ा सा इंपॉर्टेंट नजर आ रहे हैं, बाईस का है, सत्ताईस का है, उनचालीस का है और उनतीस का है, ठीक है। तो दोनों ही इनिंग में लगभग इनका बराबर है। पिछले मैच में बारह रन पर आउट हुआ था, तो थोड़ा सा रोटेशन वाला प्लेयर है, याद रखिएगा। बाकी लीडे और वीक जो है आपको ऑलराउंडर सेक्शन से हमारा कवर हो सकता है। तो यहां से जो प्लेयर दिखाई दे रहे हैं, एम लेविट, मैक्सो डाउड, ठीक है, इसके बाद विक्रमजीत सिंह और ये तीन प्लेयर, इन दो इन तीनों में से किसी दो को हम अपने टीम में रख सकते हैं, ठीक है। नीदरलैंड के बॉलर्स की बात करें, वी किंगमा, पिछले मैच की अगर बात करें वी किंगमा की, तो पिछले मैच में दो विकेट मिला, उसके पहले जीरो, उसके पहले जीरो, उसके पहले भी यहाँ पर जीरो विकेट है। बाकी चार विकेट भी सेकंड इनिंग में तीन विकेट और चार विकेट लेकर गया है। तो सेकंड बॉल में थोड़ा सा इंपॉर्टेंट मुझे नजर आ रहा है। लीडा जो है आप देख रहे हैं, सिर्फ एक बार ऐसा हुआ है कि इसको विकेट नहीं मिला, नहीं तो ज्यादातर चांस है कि विकेट इसको मिल जाता है और मिडिल ऑर्डर में आएगा तो कहीं ना कहीं विकेट चटका सकता है। टी प्रिंजल की बात कर लेते हैं, फर्स्ट इनिंग में तीन विकेट, फर्स्ट इनिंग में एक विकेट, फर्स्ट इनिंग में तीन विकेट, सेकंड इनिंग में इसको विकेट नहीं मिला एक बार फर्स्ट इनिंग। तो फर्स्ट इनिंग में अगर नीदरलैंड बॉल करती है तो फिर खिलाड़ी जो है ये टी प्रिंजल इंपॉर्टेंट हो सकता है, ठीक है। मेकरन की बात कर लेते हैं, बहुत कम चांस होता है कि ये प्लेयर विकेट लेस जाता है, पिछले मैच में विकेट लेस गया था, इसलिए इस मैच के लिए थोड़ा सा मैं इसको इंपॉर्टेंट मानता हूं। एल वन बिग इंपॉर्टेंट प्लेयर बनेगा, एक बार ऐसा हुआ, नहीं तो बाकी के टाइम पे कंटिन्यू विकेट लेकर गया हुआ है, तो बैटिंग और बॉलिंग दोनों से ही ये पॉइंट देगा, तो थोड़ा सा इंपॉर्टेंट होगा। और आपको बहुत सारी चीजें और भी बताने वाला हूं, अभी तो स्टार्टिंग है, अभी पूरी वीडियो ध्यान से देखिएगा। मैक्सो डाउड अगर देखा जाए तो नौ मैच में बत्तीस रन बनाया है, नौ मैच में बत्तीस रन है और सत्रह का एवरेज फर्स्ट इनिंग में, छप्पन का एवरेज जो है सेकंड इनिंग में, लेविड का उनसठ का एवरेज फर्स्ट इनिंग में है, इक्कीस का एवरेज सेकंड इनिंग में है, विक्रमजीत सिंह उनचालीस का एवरेज फर्स्ट है, सेकंड में सोलह का एवरेज है, एंगल ब्रेड का चौवालीस का एवरेज फर्स्ट इनिंग में, बत्तीस का एवरेज सेकंड इनिंग में है, स्कॉट एडवर्ड सत्रह और बारह का है और बास दे लीडे का सैंतीस का एवरेज सेकंड इनिंग में और छह विकेट भी है सेकंड इनिंग में। निदामानुरु चौबीस का एवरेज फर्स्ट इनिंग में, एक एक का एवरेज जो है सेकंड इनिंग में है और एल वन बिक आठ विकेट फर्स्ट इनिंग में, छः पाँच विकेट सेकंड इनिंग में, टीम प्रिंजल सात विकेट फर्स्ट इनिंग में। आप देख रहे हैं सेकंड इनिंग में इसका विकेट ही नहीं है। मेकरन फर्स्ट इनिंग में छह विकेट, सेकंड इनिंग में एक विकेट, किंगमा जो है फर्स्ट इनिंग में तीन विकेट, सेकंड इनिंग में ग्यारह विकेट। अगर जो मैं सोच रहा हूं अगर जो मैं सोच रहा हूं और वही प्लेयर हमारे ड्रीम टीम में आते हैं तो फिर बांग्लादेश को आज फर्स्ट बैट करना चाहिए। और अगर बांग्लादेश फर्स्ट बैट करता है तो जो मैं प्लेयर्स के बारे में बता रहा हूं वही प्लेयर्स आज के डेट में 95% चांस है कि चलेंगे। अब आइए बात कर लेते हैं, कुछ फ्लॉप प्लेयर की लिस्ट है जो मुझे आज सामने से दिखाई दे रहा है। इसमें टी हृदय हो हृदय है जो 79% का सिलेक्शन है, एल वन बिग जो है 92% का सिलेक्शन है, तास्किन अहमद का 89% का सिलेक्शन है और टी शाकिब जो है उसका सतहत्तर परसेंट का सिलेक्शन है। इन चारों में से मिनिमम एक और मैक्सिमम दो प्लेयर जो हैं, याद रखिएगा मिनिमम एक और मैक्सिमम दो प्लेयर फ्लॉप हो सकते हैं। तो इन चारों को एक साथ एक टीम में रखने का गलती हमें नहीं करना है। या तो तीन को एक साथ रखिए या दो को एक साथ रखिए, चारों को एक साथ रखना नहीं है, ठीक है, ये बात समझ लीजिएगा। अब आपके सामने यहां पर मैं लेके आया हूं एआई जनरेटेड, ठीक है, AI generated team, AI generated, ठीक है। अब समझिएगा ये एआई जनरेटेड कॉम्बिनेशन है जो आपके सामने दिखाई दे रहा है। आ, मैं थोड़ा सा इसको बड़ा कर दे रहा हूं ताकि आप लोगों को थोड़ा सा ये और अच्छे से दिखाई दे, ठीक है, एआई जनरेटेड, ओके, ऊपर वाला हटा दिया। अब यहां पर देखिए मैंने कॉम्बिनेशन अलग-अलग तरीके से बनवाया हुआ है, ठीक है। इसके अंदर पहला टीम मैंने रखा जिसके अंदर मुस्तफिजुर रहमान है, टी प्रिंजल है, मेकरन है, टी हसन ये ओपनर बल्लेबाज, एम लेविट ओपनर बल्लेबाज, एन सेंटो ओपनर बल्लेबाज, इसके बाद शाकिब अल हसन है, महमदुल्ला है, आर हुसैन है, बी लीडर है और एल वन बीक है, ठीक है। अब इसके अंदर अगर आपको चेंजेस करना होगा, अगर इसके अंदर चेंजेस करना होगा तो आपके सामने ऑप्शन बचता है कौन सा, एक तो एल वन बीक और दूसरा बचता है आपको आ, लीडा। इन दोनों में से किसी एक को हटा के आप लिटन दास के साथ जा सकते हो, क्योंकि विकेट कीपर ऑप्शन थोड़ा सा मैंने नहीं रखा। एक्चुअली विकेट कीपर एक्शन में ऑप्शंस में मेरे पास लिटन दास ही दिखाई दे रहा है। स्कॉट एडवर्ड्स का रिकॉर्ड ज़्यादा अच्छा नहीं है। इसके बाद आपके सामने जे अली का रिकॉर्ड भी बहुत नीचे है बैटिंग में, इसलिए फिलहाल मैं उसको फोकस नहीं किया था विकेट कीपर सेक्शन पे, बट फिर भी यहाँ पर है, ठीक है। फिर यहाँ पे सेकंड टीम में देखिए M Rahman, T Pringle, Mackerran, T Hasan, M Levitt, Shanto, Shakib Al Hasan, ठीक है, महमदुल्ला, आर हुसैन, लिटन दास और तास्किन अहमद, ठीक है। इन इस टीम में से आप देखिए यहाँ पर लीडा और एलवन बिग, ये दोनों को हमने हटा दिया। नेक्स्ट टीम में M Rahman, T Pringle, Mackerran, T Hasan, M Levitt, Shanto, Shakib Al Hasan, Kingma, Elwin Beek, Leede और महमदुल्ला, ठीक है। तो ये दोस्तों आपके सामने जो कॉम्बिनेशन है, ये आपको कॉम्बिनेशन मैंने इसलिए बनाया ताकि एआई से, और ये वो कॉम्बिनेशन है जो कि 90% चांस है कि चलेंगे।
ठीक है, ये बात दिमाग में रखिएगा। फिर देखिए M Rahman, Pringle, Mackerel, T Hasan, M Levitt, Shanto, Shakib Al Hasan, Mahmudullah Hossain, Liton Das और वी किंगमा। ठीक है, अब देखिए यहां पर समझिएगा, लिटन दास के साथ हमने यहां पर लिटन दास भी है, तास्किन अहमद भी है, फिर लिटन दास है और किंगमा भी है, यानी कि एक टीम में तास्किन अहमद है, एक टीम में वी किंगमा है। ठीक है, आर हुसैन, बाकी सब कुछ सेम है, बीच में चेंजेस होते जा रहा है। अब यहां पर देखिए, यहाँ पे ऊपर वाला बिल्कुल सेम है, नीचे वाला देखिए महमदुल्ला के बाद लीडा आ गया, तास्किन अहमद हो गया और मैक्स और डाउड हो गया, यानी कि हमने एक टीम ऐसा भी बना दिया जहां पे दोनों साइड से, देखिए दोनों साइड से एक ओपनर, ये हो गए बांग्लादेश के ओपनर और ये हो गए आपके नीदरलैंड के ओपनर, यानी दोनों साइड के ओपनर भी हो गए, शाकिब अल हसन भी हो गया, मुस्तफिजुर रहमान भी हो गया, टी प्रेंजल भी हो गया, मेकरन भी हो गया, महमदुल्ला भी है, लीडा भी है और तास्किन अहमद भी है। अब रोटेशन जहां करना होगा वो करना होगा आपको तास्किन अहमद के जगह पे, ठीक है, एल वन बिग के साथ आप जा सकते हैं, ये एक रोटेशन आप यहां पर कर सकते हो, या फिर तास्किन अहमद के जगह पे आप किसी विकेट कीपर, विकेट कीपर तो हमें वैसे लेना ही पड़ेगा, तो तास्किन अहमद के जगह पे विकेट कीपर को ले सकते हैं। ठीक है, तो उसी तरीके से ये बाकी का सारा जो है रोटेशन पूरे के पूरे दस टीम का कॉम्बिनेशन आप लोगों के लिए मैं ट्राई करके लेकर आया हूं। ठीक है, अब बात कर लेते हैं, ये स्क्रीनशॉट ले लीजिए, अगर लेना होगा तो स्क्रीनशॉट ले लीजिए, स्क्रीनशॉट ले लीजिए लेना है तो। अब आइए बात कर लेते हैं थोड़ा सा ऑलराउंडर्स के कॉम्बिनेशन। ऑलराउंडर का कॉम्बिनेशन भी हमारे लिए जरूरी है। फिलहाल महमदुल्ला को मैंने फर्स्ट में रखा था, इसलिए महमदुल्ला हमेशा कंटिन्यू आ रहा है। आप लोग चाहो तो महमदुल्ला को रोटेट कर सकते हो। यहां पर महमदुल्ला है, लीडा है, शाकिब अल हसन और आर हुसैन पहला कॉम्बिनेशन। दूसरा महमदुल्ला, लीडा, शाकिब अल हसन और एल वन बिग। इसके बाद महमदुल्ला, लीडा, शाकिब अल हसन और एंगल ब्रेड। इसके बाद महमदुल्ला, लीडा, आर हुसैन और एल वन बिग। ठीक है, फिर महमदुल्ला, लीडे, आर हुसैन और एस एंगल ब्रेड। इसके बाद महमदुल्ला, बी लीडा, एल वन बिग और एस एंगल ब्रेड। इसके बाद महमदुल्ला, शाकिब अल हसन, आर हुसैन और एल वन बिग। ठीक है, तो कहने का मतलब है ये कि यहां पे देखिए मैंने महमदुल्ला को रखा और लीडा को रखा, ठीक है, शाकिब अल हसन और एंगल ब्रेड ये दोनों के दोनों सेम है। ठीक है, और यहां पर देखिए ये ये वाला ऑप्शन महमदुल्ला, लीडा, आर हुसैन और एल वन बिग। ठीक है, अब लेकिन देखिए अगर मान लीजिए लीडा फ्लॉप हो जाता है तो क्या होगा, फिर हमने यहां पर शाकिब अल हसन को भी रखा है और आर हुसैन और एल वन बिग, यानी कि ये जो दोनों हैं ये दोनों सेम हो गए यहां पर। ठीक है, सिर्फ हमने लीडा के जगह पे किसको रख दिया, शाकिब अल हसन को। फिर महमदुल्ला, शाकिब अल हसन, आर हुसैन और एल वन ये एंगल ब्रेड, मान लीजिए अगर एल वन बिग फ्लॉप हो जाता है तो एंगल ब्रेड। तो ये टोटल कॉम्बिनेशन जो है आपको मैंने दे दिया ऑलराउंडर्स का। I hope आप लोगों को सारी बातें समझ में आ गई होंगी कि ये कॉम्बिनेशन हमें किस तरीके से तैयार करना है और ये कॉम्बिनेशन जो है किस तरीके से वर्क करता है। अब ये देखिए मैंने एक टीम बनाया जिसके अंदर मैंने किसे किसे रखा है ये मैं आपको दिखा देता हूं। ठीक है, यहां पर लिटन दास है, N Shanto, T Hasan, एम लेविट एम लेविट और यहाँ पे मैंने मैक्सो डाउड को फिलहाल हटाया हुआ है। इसके बाद महमदुल्ला है, शाकिब अल हसन है, लीडा है और आर हुसैन है, मेकरन, मुस्तफिजुर रहमान और टी प्रिंजल। मुस्तफिजुर रहमान को कैप्टन बना दिया, उसके बाद शाकिब अल हसन को वाइस कैप्टन कर दिया। आप चाहो तो रोटेट भी कर सकते हो, शाकिब अल हसन को कैप्टन, मुस्तफिजुर रहमान को वाइस कैप्टन। ये फिलहाल के लिए है। टॉस होने के बाद हालांकि मैं सात बजे जब लाइव आऊंगा तो और भी कैप्टेंसी का पूरा का पूरा फॉर्मूला भी आपको बताने वाला हूं कि कैप्टन कहां से ज्यादातर निकल सकते हैं आज के मैच में, ठीक है। तो ये पहला कॉम्बिनेशन हो गया। दोस्तों आप समझिएगा कि अगर इन्हीं में हमें रोटेशन करना होगा, अगर इन्हीं सारी चीजों में हमें रोटेशन करना होगा तो हम कैसे करेंगे। तो मान लीजिए कि हमने इसका कॉपी कर लिया इस टीम का, मान लेते हैं कि सेंटो जो है वो नहीं चला एक बार के लिए और हम मैक्सो डाउट चल गया, तो हमारे सामने एक ये ऑप्शन बच गया कि हम टी हसन को हटा के मैक्सो डाउट को रख दिए। देखिए ठीक है, सेंटो को हटा के हमने यहाँ पर किसको रखा, मैक्सो डाउट को, टी हसन है। फिर आप एक काम करना, ठीक है, कि टी हसन के जगह पे सेंटो को रख लो, ठीक है, मैं रोटेशन की बात कर रहा हूं, सेंटो को रख लो, तो आपके पास ऊपर वाला जो कॉम्बिनेशन है सेट हो गया। मतलब आपने सेंटो के साथ भी इन दोनों को रखा और टी हसन के साथ भी इन दोनों को रखा। सेम कंडीशन आपको क्या करना है, लेविट को हटा देना है, लेविट को हटा देना है, फिर मैक्सो डाउड, टी हसन और सेंटो, ठीक है, याद समझ गए, ठीक है, यानी कि टी हसन हो गया। ऐसे ऐसे देखिए यहां पर हम लोग क्या करेंगे, सेंटो को रखेंगे, ठीक है, सेंटो हो गया, टी हसन हो गया और मैक्सो डाउड हो गया, और ये सेम कॉम्बिनेशन रहने दो। तो उससे क्या हो गया कि आपका बैटिंग सेक्शन जो है वो कंप्लीट हो गया। अब हम क्या करेंगे, इसी टीम का पहली टीम का कॉपी करेंगे और इसके अंदर से हम लोग क्या करेंगे कि मेकरन और टी प्रिंजल, ठीक है, या फिर आर हुसैन और महमदुल्ला, इन दोनों में से किसी एक को हटा के, मान लो कि आर हुसैन को हटा देते हैं, जिस तरीके से मान लो हमने आर हुसैन को हटा दिया, यहां पे हमने सेंटो को रखा, यहां पे आर हुसैन को हटा के एल वन बिग को कर लिया, ठीक है, ये रोटेशन हो गया। फिर आप चाहो तो यहां पे अब जैसा कि जैसा कि मैंने ऑलराउंडर का कॉम्बिनेशन बताया है, समझिएगा, ऑलराउंडर का जो कॉम्बिनेशन मैंने आपको बताया है पांच कॉम्बिनेशन, उसी कॉम्बिनेशन के मद्देनजर आपको ये सारा रोटेशन करना है, ठीक है। फिर क्या कीजिए, लीडे को हटाइए, ठीक है, और यहां से आप चाहो या यहां से आप मैक्सो डाउट को रख लो, इस तरीके से। तो यही कॉम्बिनेशन जो है गाइज आपको जरूरत पड़ेगी और इसी कॉम्बिनेशन के थ्रू आज हमें जाना होगा। मैच अच्छा हो सकता है और बस थोड़ा सा कमी हमारे पास यही रहेगी कि पिच का रिपोर्ट अभी तक हमें क्लियरली पता नहीं है कि पिच किस तरीके से बिहेव करेगा, पिच की कॉम्बिनेशन क्या बनेगी, तो वो कुछ आइडिया नहीं है, लेकिन प्लेयर्स के परफॉर्मेंस के अकॉर्डिंग ही आज हमें टीम बनाना पड़ेगा। दूसरी इंपॉर्टेंट बात, आज भी मैं आप लोगों को वीडियो अपलोड करने के एक घंटे बाद आप आज भी आप लोगों को प्राइवेट कॉन्टेस्ट देने वाला हूं, तो फटाफट ज्वाइन कीजिएगा। और पिन कमेंट के अंदर मैं प्राइवेट कॉन्टेस्ट का लिंक दे रहा हूं, प्राइवेट कॉन्टेस्ट में जुड़िए, अपनी फैमिली के लोग ही वहां पर अच्छे खासे पैसे विन करेंगे, ठीक है। अपने लोग रहेंगे, ज़्यादा बाहरी लोग नहीं रहेंगे। प्राइवेट कॉन्टेस्ट मल्टीपल कॉन्टेस्ट है और कहीं ना कहीं आप लोग उसके अंदर कोई ना कोई अच्छे रैंक पर आएगा ही आएगा, ठीक है। मिलते हैं लाइव सात बजे, तब तक के लिए जय हिंद।